दोस्तों 4 June से भी देखिएगा बड़ी खबर मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूं, जो कि आप भूल गए हो केवल इलेक्शन के चक्कर में, केवल वोटिंग के चक्कर में, केवल एनडीए और इंडी के चक्कर में, नीतीश कुमार के चक्कर में, या फिर देखिएगा मल्टीपल ऐसी अपडेट आ रही हैं जिसके चक्कर में लोग भूल गए हैं कि stock market को टोटली इंपैक्ट करेगी ये पर्टिकुलर अपडेट जो निफ्टी की एक्सपायरी पर कल इंपैक्ट दिखाएगी। क्योंकि ऑलरेडी stock market काफ़ी नर्वस है और आपको पता है ऐसे में आरबीआई का सामने आना एक बहुत बहुत बड़ी अपडेट होगी। और आपको पता है कि आरबीआई की हर एक पर्टिकुलर वर्डिंग पर stock market में कल बड़े मूव्स देखने को मिलेंगे। तो अब क्या है, आपको पता होगा 5 June से कोई चीज़ स्टार्ट हुई थी जो कि कल था, जो कि 4 June के बाद आप देखिएगा जब एक खौफ से बाहर निकले थे, 5 June जो कल राहत की सांस थी तब से स्टार्ट हुई थी। 6 June आज हो गया है, आज पूरी स्क्रिप्टिंग हो जाएगी। और उसके बाद कल सुबह 7 बजे, कल सुबह टाइम के साथ बताऊंगा, 7 बजे वहां पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। और इस समय ऑलरेडी stock market में इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, तो सारी मल्टीपल इंफॉर्मेशन में ये सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन जब ऐड होगी तो उसका बहुत असर पड़ेगा, जो है आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी, टाइम, डेट और कुछ मुद्दे हैं जिनके बारे में अगर बात हुई तो आपको दो चीज़ों को देखना है जो इस वीडियो को मैं बताने वाला हूं, तो उसके हिसाब से ही पुट या कॉल के साइड में आप जाइएगा। तो सबसे पहले आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी, सबसे बड़ा मुद्दा रेट कट होगा या नहीं होगा। अगर सिरे से खारिज कर दिया आरबीआई ने रेट कट को तो ये निगेटिव अपडेट है, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट बहुत एक्सपेक्टेशन लिए बैठा है कि एटलीस्ट कहीं पे तो कोई बात हो कि आने वाले 2 महीने में, 3 महीने में, अगली पॉलिसी में कहीं ना कहीं रेट कट की संभावना है। तो ये सबसे बड़ा मुद्दा होगा। इस पे क्या बोलते हैं आरबीआई के गवर्नर साहब, ये सबसे बड़ा मुद्दा होगा, ये आपको दिमाग में रखना है। अदरवाइज देखिएगा जो मोमेंटम आएगा वो शायद आप उस तरीके से टैकल ना कर पाओ जैसे आपने 4 June को टैकल नहीं कर पाया था, क्योंकि अभी तक जो इन्फ्लेशन रेट है वो कंट्रोल में है 4 से 6% के, और पिछले 3 महीने से लिटिल बिट ही सही लगातार गिर रही है। तो ऐसे में क्या नेक्स्ट स्टेप है किसका, आरबीआई का, तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि वो रेपो रेट को कहाँ पे कट कर सकते हैं, इन्फ्लेशन को लेकर उनकी क्या राय है, क्या उनको जून और जुलाई में इन्फ्लेशन बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है? अगर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है तो ये stock market के लिए बहुत निगेटिव अपडेट होगी, इस पे भी stock market रिएक्ट कर देगा। डिक्रीज कब किया जाएगा रेपो रेट, कट कब किया जाएगा, इसकी कोई डेट है क्या? फिर उसके बाद आपको पता है कि यहाँ पे स्टेटमेंट जिसमें देखिएगा अर्बन इन्फ्लेशन, रूरल इन्फ्लेशन और फॉरेक्स को लेकर और जो गोल्ड आया उसको लेकर कई सारी देखिएगा अपडेट आपको देखने को मिल सकती हैं। और अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे इम्पॉर्टेंट डिस्कशन भी आपको देखने को मिल सकते हैं जो आपने अभी तक नहीं देखे। लाइक नई सरकार बनेगी तो आरबीआई ने कहा था कि डिविडेंड पे आउट ट्रांसफर होगा जो कि है 2.1 लाख करोड़ का, तो क्या उसका भी अनाउंसमेंट देखने को मिलेगा? तो stock market वन वे ऊपर की तरफ भागेगा क्योंकि आपको पता है नई गवर्नमेंट फॉर्म होने वाली है। और उसके बाद देखिएगा 7 जून को अगर इस तरीके का अनाउंसमेंट हो जाता है तो stock market को थोड़ी राहत मिलेगी। ये देखिएगा पॉलिसी का जो टाइम रहेगा वो रहेगा दस बज के एक मिनट से आपको देखिएगा कमेंट्री स्टार्ट हो जाएगी आरबीआई की, और उस कमेंट्री के हिसाब से stock market मूव करेगा। मूव बड़े क्यों आएंगे? क्योंकि ऑलरेडी stock market में इतने देखिएगा नर्वसनेस है चीज़ों को लेकर, कभी कोई इंफॉर्मेशन आ रही, कभी कोई इंफॉर्मेशन आ रही है, जिसके बेसिस पे देखिएगा आपका बॉन्ड मार्केट रिएक्ट करेगा। और बॉन्ड मार्केट ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर ये बढ़ रहा है तो यानी कि आरबीआई कुछ फेवर में नहीं बोल रहा है, और ये घट रहा है तेज़ी से तो आप समझ लीजिए कुछ फेवर में बोल रहा है और stock market ऊपर जाएगा। फिर आगे अगर आप देखेंगे तो अपनी करेंसी को देखते रहिएगा, अगर ये ऑल टाइम लो पे टच कर देती है इसका मतलब निगेटिव चीज़ें आ रही हैं, ऑल टाइम हाइट पे टच कर देती है या फिर अगर आप देखेंगे थोड़ा सा रिकवरी होती है 83 की तरफ, तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे कुछ ना कुछ बेटर आने वाला है। तो कल बी प्रिपेयर्ड, अगर न्यू ट्रेडर हैं एकदम नहीं पता है तो ना ट्रेड करिएगा। राम राम।